प्रत्यास्थता यानी कि स्थूल पदार्थों के गुण में हम पढ़ रहे हैं, क्वेश्चन हम इसके देख रहे हैं। जो भी अच्छे अच्छे numericals क्वेश्चन बनते हैं जो आज तक बहुत बार पूछे गए हैं वही सब देख रहे हैं, है ना। तो वही विनती आपसे कि आप पहले प्रयास करेंगे, है ना, आपसे हो जाएगा, बहुत अच्छी बात है। और कहीं कोई गलती होती है तो आप सॉल्यूशन देखें और अपने सुधार करें कि क्या आपने गलती की। ओके साहब, शुरू करें। एक ऊर्ध्वाधर 600.5 सेमी लंबे व एक वर्ग मिलीमीटर वाले अनुप्रस्थ काट तार क्षेत्रफल के तार पर 200 किलोग्राम द्रव्यमान लटकाया गया है। जब अगर भार हम हटा लेते हैं तो तार की लंबाई 0.5 सेमी कम हो जाती है। तो तार के पदार्थ का यंग प्रत्यास्थता गुणांक निकालो। करो साहब, एकदम इजी है। यंग प्रत्यास्थता गुणांक का फॉर्मूला लगाना है, बस थोड़ा आपको क्या करना है, मात्रकों का ध्यान देना है। कैसे, देखो क्वेश्चन में देखना है। एक तो आप इसको छः सौ पॉइंट पाँच की जगह पॉइंट पाँच हटाई दो, है ना, छः सौ मान के ही कर लेना, आंसर लगभग वही आना है, है ना। तो छः सौ सेमी मान लिया हमने, तो एक को दे रखा है सेमी में, है ना, तो लंबाई आपको ये 600 सेमी क्या दे रखी है, एल दे रखा है, तो एल आपको 600 सेमी दे रखा है, है ना। तो आपको इसको किसमें बदलना पड़ेगा, मीटर में। तो मीटर में बदलने के लिए क्या करते हैं, 100 का भाग, है ना। तो आप क्या करोगे, 100 का भाग दोगे तो कितना आ जाएगा, 6 मीटर। क्लियर। अब देखो साहब, ये क्या दे रखा है आपको, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल यानी कि ए, ए कितना दे रखा है आपको, एक वर्ग मिलीमीटर, है ना। तो वर्ग मिलीमीटर का मतलब होता है कि हमेशा आप ध्यान रखना, मिलीमीटर से आपको मीटर में बदलना है, है ना, मिलीमीटर से आपको मीटर में बदलना है। तो आप हमेशा क्या करते हैं, 1000 का क्या करोगे साहब, मात्रक बड़ा है, मीटर में बदल रहे हैं, है ना, तो संख्या छोटी होगी, यानी कि भाग देते हैं कितने का, 1000 का। तो यहाँ पे वर्ग मिलीमीटर है, है ना, तो आपको वर्ग मीटर में बदलना है, यानी कि मिलीमीटर स्क्वायर है, आपको मीटर स्क्वायर में बदलना है, है ना। तो आप क्या करोगे, 1000 का मतलब क्या होता है, 10 की घात माइनस तीन, है ना, तो 10 की घात माइनस तीन इंटू दस की घात माइनस तीन, है ना, इंटू एक, ये एक, है ना। तो ये आपका किसमें बदल गया, मीटर स्क्वायर में। तो आपका 10 की घात माइनस तीन, दस की घात माइनस तीन दो बार है, तो ए आ जाएगा आपका 10 की घात माइनस छः मीटर। क्लियर। ए आ गया, एल आ गया, एल बराबर छः मीटर, है ना, और एम तो आपको 200 किलो दे रखा है, और तार की लंबाई यानी कि स्मॉल एल आपको दे रखा है, स्मॉल एल कितना है, पॉइंट पाँच सेमी, है ना। तो इसको भी आपको किसमें बदलना है, मीटर में। तो क्या आएगा, पॉइंट पाँच इंटू दस की घात माइनस दो, है ना, तो ये बदल जाएगा मीटर में, केवल मीटर है ये, है ना, एम। ठीक है साहब, बस अब इन सब की वैल्यू आ गई है आपके पास। यंग प्रत्यास्थता गुणांक का फॉर्मूला लगाइए, आंसर निकालिए। चलिए।
आपसे हो गया होगा, बहुत अच्छी बात है, नहीं हुआ हो तो देखो इसके अंदर एक चीज़ और देखना, आपको एफ डायरेक्ट नहीं दे रखा है तो इसके लिए आपको एक फार्मूला लगाना पड़ेगा एम जी, है ना, पढ़ रखा है सबने गुरुत्वाकर्षण में एफ बराबर एम जी, तो एफ बराबर एम कितना दे रखा है आपको 200 किलोग्राम, है ना, तो एम दे रखा है 200, जी कितना होता है 10, पता है सभी को, है ना, तो एफ कितना आ जाएगा 2000 न्यूटन। क्लियर, तो एफ भी आ गया आपका, अब तो कर सकते हैं इजीली, है ना। तो वाई बराबर वाई बराबर F upon A L upon L, ठीक है। अब बस अभी की वैल्यू रखो, वाई बराबर एफ कितना आ गया साहब 2000, एल कितना है 6 मीटर, है ना, निकाला था हमने 600 सेमी था, उसका मीटर में बदलेंगे 6 मीटर, ओके। ए कितना है दस की घात माइनस तीन इंटू दस की घात माइनस तीन किया था, कितना आया था माइनस छः इंटू लंबाई में वृद्धि कितनी हुई पॉइंट पाँच सेमी था, तो इसको हमने मीटर में बदला, कितना हो गया दस की घात माइनस दो, है ना। बस आपको मात्रकों का ध्यान देना है, अच्छे से इनको सभी में अरेंज करना है, फॉर्मूले में वैल्यू रखनी है और आंसर आ जाएगा। क्लियर। अब गुणा भाग तो आप करेंगे, है ना, दस दस की घात वालों को अलग से सॉल्व कर लेना, इसको अलग से सॉल्व कर लेना, इजीली आपका कट कटा के आंसर आ जाएगा, जो कि लगभग कितना आएगा दो पॉइंट समथिंग आएगा, है ना, दो पॉइंट समथिंग इंटू दस की घात बारह आ जाएगा। पीछे सॉल्व करेंगे दस की घातों को तो, तो ऑप्शन देखो आपका कितना आ रहा है दो पॉइंट और दस की घात बारह, ये ए आपका आंसर आ जाएगा, है ना। गुणा भाग तो आप इजीली कर लेंगे, है ना, खुद थोड़ा अभ्यास करेंगे तो आपके हाथों की सफाई भी उतनी ज़्यादा होगी, है ना, इसलिए आप कृपया करके खुद से प्रैक्टिस करें, कैलकुलेटर लेके ना बैठें, है ना, खुद से कोशिश ज़रूर करें कृपया करके, ठीक है साहब। आगे देखो, स्टील के एक तार की अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल आपको दे रखा है, इसकी लंबाई अगर दो गुना कर दी जाए तो उसके लिए आवश्यक बल होगा। इसकी लंबाई दो गुना करने के लिए आवश्यक बल यानी कि एफ आपको निकालना है। देखो साहब कैसे निकलेगा एफ, करो प्रयास। फॉर्मूला वही यंग प्रत्यास्थता वाला लगाना है, है ना। वाई बराबर F upon A L upon L, ये फॉर्मूला सभी को ध्यान है। अब हमको यहाँ पे क्या निकालना है, एफ निकालना है, तो एफ को इधर रहने दो और बाकी सबको इधर भेज दो, तो ये इधर आ जाएंगे, तो क्या हो जाएगा एफ बराबर Y A L upon L. Clear. तो एफ बराबर आपकी वैल्यू आ गई। अब इसके अंदर साहब जो जो भी वैल्यू दे रखी है वो रखो, जो नहीं दी है कोई बात नहीं। देखो साहब अब क्या करेंगे, यहाँ पे सवाल में देखियो आप कि आपको स्मॉल एल की वैल्यू दी नहीं है, लेकिन आपको क्या कहा है कि इसकी लंबाई दो गुना करने के लिए, है ना, यानी कि प्रारंभिक लंबाई हमने माना एल है और इसकी लंबाई कितनी कर दी दो एल, है ना, तो लंबाई में वृद्धि कितनी हुई, यानी कि स्मॉल एल की वैल्यू कैसे निकालोगे, दो एल में से एल घटा देंगे तो जितनी वृद्धि हुई आ जाएगा, तो दो एल में से एक एल के कितना रह गया, एक एल, है ना। यानी कि प्रारंभिक लंबाई एल थी और वृद्धि भी कितनी की, एल की, है ना। समझ में आया? तो बस अभी इसको फॉर्मूले में रखो, तो एफ बराबर फॉर्मूले में हमने वैल्यू रखी, कितना आ जाएगा, देखो यहाँ पे ए आपने निकाला है, ध्यान रखना सेमी स्क्वायर में दे रखा है, है ना, तो उसको मीटर स्क्वायर में बदल देना। तो ए आपको दे रखा है सेमी स्क्वायर में, तो मीटर स्क्वायर में बदलोगे कितना आ जाएगा, दस की घात माइनस दो को दो बार गुणा करोगे तो दस की घात माइनस चार, है ना। इंटू वाई कितना दे रखा है, दो इंटू दस की घात ग्यारह, ओके। और एल, स्मॉल एल की वैल्यू कितनी है, कैपिटल एल, है ना, और बटे में भी एल, है ना। समझ में आया कैसे आया ये एल, दो गुना कर दी लंबाई, है ना, तो प्रारंभिक लंबाई एल थी तो दो गुना कर दी, इसका मतलब टू एल कर दी, तो लंबाई में वृद्धि कितनी हुई, एल की, है ना। तो एल से एल आपका कट गया, बचा ये, इसको सॉल्व कर लेंगे इजीली, आपका आंसर आ जाएगा दो इंटू दस की घात, ये बचेगा सात और छः, दस की घात छः न्यूटन। क्लियर? देखो ऑप्शन, दो इंटू दस की घात छः न्यूटन, क्लियर है, इजीली हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ो सब। एक तार की लंबाई एक मीटर व अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल एक इंटू दस की घात माइनस दो वर्ग सेमी है। तार की लंबाई पॉइंट दो सेमी बढ़ाने के लिए आवश्यक कार्य पॉइंट चार जूल है, तो तार के पदार्थ का यंग मापांक या वही यंग स्थिरांक, यंग गुणांक जो भी कहो, वो आपको निकालना है। तो वही बस अभी किया वैसे ही करना है, वही फॉर्मूला लगाना है। थोड़ा सा इसके अंदर आप ध्यान रखना कि आपको कुछ अलग चीज़ें दे रखी हैं तो इसमें थोड़ा फॉर्मूला थोड़ा सा बदलेगा, है ना, क्योंकि आपको आ, देखो सवाल के अंदर ध्यान से देखना, आपको क्या दे रखा है, बढ़ाने के लिए आवश्यक कार्य पॉइंट चार जूल है, इसका मतलब आपको कार्य पहले से दे रखा है, इसलिए आपको फॉर्मूला भी कौन सा लगाना पड़ेगा, कार्य वाला, वो भी कौन सा जिसके अंदर यंग स्थिरांक भी आता है, है ना। तो वो वाला आपको फॉर्मूला लगाना है और फिर उससे सॉल्व करना है। करो सब। हम्म, तो कार्य का फॉर्मूला सभी को ध्यान होगा, पढ़ा है हमने, है ना। Y बराबर एक बटा दो A L square upon L. Clear है। अब इसके अंदर हमको निकालना क्या है, y, तो या तो इसको पक्षांतरण करके नया फॉर्मूला बना लो या इसी के अंदर वैल्यू रख दो। तो हम इसी के अंदर रख देते हैं वैल्यू। तो w बराबर कितना दिया है, पॉइंट चार बराबर एक बटा दो, y कितना दे रखा है, नहीं दे रखा है, यही तो हमको निकालना है, इंटू ए, ए आपको वही बात वर्ग सेमी में दे रखा है, कितना दे रखा है, दस की घात माइनस दो, तो दस की घात माइनस दो वर्ग सेमी में ये यहाँ पे दस की घात दो माइनस सेमी दे रखा है ना, दस की घात माइनस दो वर्ग सेमी, तो इसको आपको मीटर में बदलने के लिए फिर वर्ग मीटर के लिए दस की घात माइनस दो का दो बार और गुणा करना पड़ेगा। तो कितना हो जाएगा ये, दस की घात माइनस दो कितनी बार है, तीन बार, यानी कि दस की घात माइनस छः हो जाएगा, है ना। तो ए की जगह आप क्या रखोगे, दस की घात माइनस छः, तो रखो सब ए की जगह दस की घात माइनस छः वर्ग मीटर इंटू स्मॉल एल, वो भी आपको किसमें दे रखा है, सेमी में, कितना दे रखा है, पॉइंट टू सेमी, है ना। तो पॉइंट टू सेमी को किसमें बदलेंगे, मीटर में, तो वो कितना हो जाएगा, दस की घात माइनस दो का होल स्क्वायर, है ना। एल स्क्वायर है तो अब होल स्क्वायर हो जाएगा बटे एल, तो एल कितना दे रखा है, एक मीटर। बस अब वाई को इधर रहने दो, बाकी सबको उधर ले जाओ और सॉल्व करो, देखो क्या आता है। तो y बराबर आ जाएगा आपका लगभग पॉइंट आठ बटा point zero four into ten to the power minus ten, है ना। तो ये आ जाएगा y बराबर कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा ये आपका बीस, बीस इंटू दस की घात दस, बीस इंटू दस की घात दस, तो आपका क्वेश्चन में शायद दो के अंदर दे रखा है, तो आपका आंसर आ जाएगा दो इंटू दस की घात ग्यारह। ओके, तो देखो ऑप्शन कितना आ रहा है, दो इंटू दस की घात ग्यारह न्यूटन बटा मीटर स्क्वायर, ये आ गया हमारा आंसर सी। क्लियर। थोड़ा सा गुणा भाग तो आप करेंगे प्रयास, है ना, इतना तो आप कर ही सकते हैं, ठीक है। बाकी तो आप होशियार हैं, सभी हो जाएगा, लेकिन थोड़ी सी प्रैक्टिस आपको बनाए रखनी पड़ेगी, ठीक है। आगे देखें, रबर की डोरी से एक गुलेल की अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल 25 मिलीमीटर है। रबर की डोरी की लंबाई 10 सेमी है। 5 ग्राम के एक कंकड़ को फेंकने के लिए 5 सेमी तक खींचकर फिर छोड़ दिया जाता है, तो प्रक्षेपित कण का वेग होगा। प्रक्षेपित कंकड़ या कण जो भी है, हमको निकालना क्या है, उसका वेग निकालना है साहब, वी निकालना है। लगाओ दिमाग थोड़ा सा। प्रक्षेपित कंकड़ का वेग निकालो साहब, करो कर प्रयास। देखो इसके अंदर एक तो ये आपको बताने की अब ज़रूरत होगी नहीं, है ना, कि जैसे आपको एक इसमें दे रखा है 25 मिलीमीटर स्क्वायर में दे रखा है, तो आपको इसको किसमें बदलना पड़ेगा, मीटर स्क्वायर में, है ना। तो इतना तो आप कर लेंगे, ठीक है साहब। मिलीमीटर में बदलने के लिए क्या इतना करते हैं, दस की घात माइनस तीन का दो बार गुणा करना पड़ेगा, तो दस की घात माइनस तीन इंटू दस की घात माइनस तीन, यानी कि आपका ए कितना आ जाएगा, पच्चीस इंटू दस की घात माइनस छः मीटर स्क्वायर, है ना। वैसे ही आपको यहाँ पे स्मॉल एल भी किसमें दे रखा है, पाँच सेमी में, है ना, तो इसको भी आपको मीटर में बदलना है। तो इतना सब तो आप कर लेंगे, सेमी वाले को मीटर में बदलना है ना। जैसे यहाँ पे आपको एम भी किसमें दे रखा है, ग्राम में दे रखा है, तो इसको भी किसमें बदलोगे, किलो में, है ना। तो पाँच ग्राम यानी कि पाँच इंटू दस की घात माइनस तीन किलोग्राम। क्लियर। तो ये सब तो आप कर लेंगे। अब लगाना है आपको मेन फॉर्मूला, तो कैसे लगाओगे देखो, यहाँ पे साहब आप वही करेंगे जो हमेशा करते हुए हैं, ऊर्जा संरक्षण का नियम का पालन, है ना। तो वही होगा यहाँ पे भी। यहाँ पे आपकी जो गतिज ऊर्जा बराबर स्थितिज ऊर्जा होगी, जो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला तो सभी को मालूम है, हाफ एम वी स्क्वायर, है ना। लेकिन जो स्थितिज ऊर्जा है वो संचित स्थितिज ऊर्जा कितनी है वो फॉर्मूला आपने पढ़ा था, है ना, वही कार्य वाला वही यहाँ पे लगेगा, है ना। तो यहाँ पे आपकी जो संचित स्थितिज ऊर्जा होगी वही कार्य का जो फॉर्मूला है, कौन सा फॉर्मूला है, एक बटा दो Y A L square upon L, है ना। तो वही फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा। ये आपका रिलेशन निकालना आपको थोड़ा सा दिमाग रखना पड़ेगा, एकदम कॉन्शियस, तो आपका ये ध्यान में आएगा, है ना। अब साहब इसको आगे सॉल्व करना है, इजीली कर लोगे, है ना। एक बटा दो से एक बटा दो कट गया, तो वी स्क्वायर बराबर आ गया Y A L square upon M L, है ना। और वी स्क्वायर हटा दो तो इधर अंडर रूट लग जाएगा, ठीक है। बस ये आपका फॉर्मूला बन गया। अब ये आपको वी ही निकालना है, तो वी निकालने के लिए आप ये सब में वैल्यू रखो, आपको इजीली आंसर मिल जाएगा। देखो साहब वी बराबर अंडर रूट वाई ए एल, तो वाई कितना है पाँच इंटू दस की घात आठ, ये आठ है, है ना, इंटू ए, ए कितना है पच्चीस इंटू दस की घात माइनस छः मीटर स्क्वायर, है ना, मीटर स्क्वायर में बदला है, ध्यान रखना। इंटू एल कितना है पाँच सेमी, तो इसको भी हमने किसमें बदला है मीटर में, यानी कि पाँच इंटू दस की घात माइनस दो मीटर इसका स्क्वायर, ये पूरे पे अंडर रूट है ना, ध्यान रखना, बटा पाँच इंटू दस की घात माइनस तीन, ग्राम में था तो हमने किलो में बदला, है ना, तो पाँच ग्राम था तो पाँच इंटू दस की घात माइनस तीन किलोग्राम इंटू लंबाई कितनी है दस सेमी, तो इसको भी मीटर में बदलो तो दस इंटू दस की घात माइनस दो। क्लियर? थोड़ा सा आपको देखने में बड़ा लग रहा है लेकिन इजीली फटाफट सब सॉल्व हो जाएगा। कैसे सॉल्व होगा देखो, एकदम इजीली सॉल्व हो जाएगा, है ना, कोई घबराने वाली बात नहीं है। देखो पाँच से तो पाँच कट जाएगा, ठीक है, ये पाँच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस इंटू पच्चीस हो जाएगा छः सौ पच्चीस, तो ये आ गया छः सौ पच्चीस इंटू दस की घात वालों को अलग से सॉल्व कर लो, कितना हो जाएगा ये दस की घात प्लस का आठ माइनस का छः माइनस का चार और बटे में है आपका दस की घात माइनस तीन और माइनस दो हो गया माइनस पाँच और हो गया माइनस चार और माइनस चार ऊपर आएगा तो प्लस चार, ये तो ये प्लस चार माइनस चार वैसे ही कट जाएगा, आठ में से छः गया तो दो। अब इन दोनों को वर्गमूल से बाहर निकाल लो तो छः सौ पच्चीस का वर्गमूल कितना हो जाएगा पच्चीस और दस की घात दो का वर्गमूल हो जाएगा दस, है ना, तो बाहर आ जाएगा आपका v बराबर पच्चीस इंटू दस, यानी कि v बराबर ढाई सौ। बस आ गया आंसर। देखो साहब ऑप्शन ये आ गया आपका ढाई सौ मीटर प्रति सेकंड। इजी है, हो गया समझ में, इजीली हो जाएगा। देखो साहब, एक रंग रबर का यंग प्रत्यास्थता गुणांक दस की घात चार न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर व अनुप्रस्थ क्षेत्रफल दो सेमी स्क्वायर है। यदि उस पर दो इंटू दस की घात पाँच डाइन का बल लगाया जाता है तो उसकी लंबाई प्रारंभिक लंबाई एल से कितना गुना हो जाएगी? एकदम इजी क्वेश्चन है, प्रयास करो तो इजीली हो जाएगा। हो गया। देखो साहब, यंग प्रत्यास्थता गुणांक आपको दे रखा है, ठीक है, क्षेत्रफल आपको दो सेमी स्क्वायर में दे रखा है, तो आप इसको मीटर स्क्वायर में बदल देंगे, कहने की जरूरत नहीं है, है ना। दो सेमी स्क्वायर को दस की घात माइनस दो इंटू दस की घात माइनस दो, क्लियर। अब इसको क्या करोगे, डाइन, देखो हाँ यहाँ पे ध्यान रखना, आपको एफ दे रखा है डाइन में, तो आपको एक रिलेशन पता होगा कि एक न्यूटन बराबर एक न्यूटन बराबर दस की घात पाँच डाइन होता है, है ना। वो खून चूसने वाली ऐसा कोई डाइन नहीं है ये, है ना। तो दस की घात पाँच डाइन का आपको न्यूटन बदलना है, क्या करोगे साहब, भाग दे दो दस की घात पाँच का, तो दस की घात पाँच से दस की घात पाँच कट जाएगा, तो बचेगा क्या, केवल दो न्यूटन। तो एफ कितना आ जाएगा आपका, दो न्यूटन, है ना। क्षेत्रफल आप निकाल लेंगे, आपको यंग प्रत्यास्थता गुणांक दे रखा है, बस अब आपको निकालना कितना है, क्या पूछा है, उसकी लंबाई प्रारंभिक लंबाई एल से कितना गुना हो जाएगी, यानी कि आपको स्मॉल एल निकालना है। तो देखो कैसे करेंगे इसको, थोड़ा सा क्वेश्चन पूछते टाइम थोड़ा ध्यान रखना चाहिए था, या तो इसको पूछना चाहिए था कि कितना गुना हो जाएगा, तो फिर यहाँ पे एक दो तीन चार ऐसे देना चाहिए था, या फिर पूछना चाहिए था कि वो लंबाई कितनी हो जाएगी, तो आपको सीधा आंसर दे देना चाहिए था ये जो दिया है वो। हो जाता है कभी थोड़ा बहुत परिभाषा भाषा थोड़ा आगे पीछे किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको जो निकालना है आप उस पर फोकस करो, आपसे हो जाएगा। देखो हम्म वही यंग स्थिरांक वाला फॉर्मूला लगाएंगे, y बराबर F L upon A L, ठीक है साहब। हमको यहाँ पे स्मॉल एल निकालना है तो कितना आ जाएगा, F L upon Y A, clear. अब इसके अंदर वैल्यू रख दो, एफ की एल की सभी की रखो, तो वाई एल बराबर आ गया, एल बराबर एफ कितना है दो न्यूटन, है ना, इंटू वो डाइन को न्यूटन में बदला है ना, तो ध्यान रखें मात्रकों का थोड़ा, बटा वाई, वाई कितना दे रखा है आपको यंग प्रत्यास्थता गुणांक दस की घात चार इंटू ए कितना दे रखा है दो इंटू दस की घात माइनस चार, दस की घात माइनस चार, क्लियर। तो ये दो से दो कट गया, ये कट गया, सब कट गया, आपका सीधा एल बराबर कितना आ गया एल। अब यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना, क्योंकि इतना करने के बावजूद आप गलत ना कर दो सवाल। आपको दे रखा है, आपको पूछा है, क्या पूछा है देखो एक बार सवाल देखो, स्मॉल एल बराबर कैपिटल एल आ रहा है, ये ध्यान रखना, ठीक है।
हाँ, कि उसकी लंबाई प्रारंभिक लंबाई एल से कितना गुना हो जाएगी, यानी कि आपको स्मॉल एल बराबर कितना आया, कैपिटल एल, है ना। तो जो उसकी लंबाई प्रारंभिक लंबाई एल से कितना गुना हो जाएगी, यानी कि आपको बढ़ी हुई लंबाई नहीं बतानी है, मतलब कितनी वृद्धि हुई ये नहीं बताना, आपको टोटल में ध्यान देना है, है ना। तो टोटल कितना होगा, तो प्रारंभिक था तो स्मॉल कैपिटल एल, ठीक है, स्मॉल एल यानी कि वृद्धि होता है, स्मॉल एल यानी कि वृद्धि होता है, तो कैपिटल एल पहले था, एक कैपिटल एल और उसमें वृद्धि हुई, तो बाद में जाके वो हो कितना गया टोटल टू एल, है ना। तो बाद में उसकी लंबाई कितनी हुई, कैपिटल टू एल, है ना। इसीलिए थोड़ा सा मैं यहाँ कह रहा था कि भाषा का थोड़ा ध्यान देना ज़रूरी है, इसलिए आपका आंसर कितना हो जाएगा, कितना हो गया अंत में उसकी लंबाई टू एल। ओके साहब, समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा बहुत भाषा इधर उधर होती रहती है तो थोड़ा सा ध्यान देंगे हो जाएगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन जो सभी को आता है, तार का यंग गुणांक निर्भर करता है उसकी लंबाई पर, व्यास पर, पदार्थ पर या उस पर लटके द्रव्यमान पर। तो ये सभी ने पढ़ा है, कोई बताने की ज़रूरत नहीं है कि क्या होता है, पता है? ओके, कोई लंबाई व्यास किसी पे निर्भर नहीं करता है, पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है, है ना, कि कौन सा पदार्थ आप ले रहे हैं, है ना। स्टील का यंग प्रत्यास्थता गुणांक अलग होगा, कॉपर का अलग होगा, लोहे का अलग होगा, सभी का अलग होगा, है ना। यानी कि जो पदार्थ ले रहे हो उस पदार्थ पर आपका यंग गुणांक निर्भर करता है। ठीक है साहब, हो गया। चलो पढ़ते रहो, प्रैक्टिस करते रहो, अपना ध्यान रखो और अपने नेचर का ध्यान रखो कि कुछ बचे ना बचे, केवल नेचर है जो आपको बचानी है, वही आपको बचाएगी, आपको उसको बचाना है, है ना। एक दूसरे की रक्षा करनी है तो कर दो। खुश रहो, मस्त रहो, धन्यवाद।